केजरीवाल की इस पूरे प्रकरण की जांच होनी चाहिए कि किस प्रकार पूर्व मुख्यमंत्री ने वर्तमान मुख्यमंत्री को अवैध रूप से कब्जा करवाया। आखिर क्या छुपाना चाहते हैं केजरीवाल जी? उस sheeshmahal में क्या है ऐसा? केजरीवाल जी, आप दिल्ली वालों को कब तक ठगोगे? आप दिल्ली वालों का विश्वास पूरा टूट चुका है दिल्ली वाल, वालों का विश्वास अब आपसे। मुख्यमंत्री हटने के बाद एक नौटंकी की गई कि हमने पोजीशन दे दिया है, सुनीता केजरीवाल जी चाबी दे रही हैं और फोटो खींचने के बाद चाबी वापस ले ली।
27 साल से भाजपा दिल्ली में नहीं जीत पा रही और ये हर संभव प्रयास कर रहे हैं कि चुनी हुई आम आदमी पार्टी की सरकार की पावर्स छीनी जाएं। और अब इनकी मंशा है कि सीएम आवास भी छीनकर किसी भाजपा नेता को दे दिया जाए। आज भाजपा की मानसिकता, जो महिला विरोधी मानसिकता है, वो फिर से सबके सामने है। म-, महिला मुख्यमंत्री का सम्मान उन्होंने नवरात्र के ड्यूरेशन में बाहर कर दिया। सोचिए, ये इतिहास में कभी नहीं हुआ।
आखिर केजरीवाल के PWD अधिकारियों को झुकना पड़ा और हमारी मांग माननी पड़ी और सरकारी संपत्ति जनता के पैसे से बना हुआ sheeshmahal जिस पर अवैध कब्जा आम आदमी पार्टी ने किया था उसको सील किया गया। हम इस फैसले का स्वागत करते हैं। इसके साथ हम ये भी कहना चाहते हैं कि केजरीवाल की इस पूरे प्रकरण की जांच होनी चाहिए कि किस प्रकार पूर्व मुख्यमंत्री ने वर्तमान मुख्यमंत्री को अवैध रूप से कब्जा करवाया। इसके पीछे की साजिश क्या है? पोजेशन सरेंडर क्यों नहीं किया PWD को? जो ये नौबत आई ये क्यों आई? ये तीन दिन से जो चक्कर चल रहा था, पांच तारीख से और आज नौ तारीख है, ये माजरा क्या था? आखिर क्या छुपाना चाहते हैं केजरीवाल जी? उस sheeshmahal में क्या है ऐसा? लोग इसको जानना चाहते हैं। केजरीवाल जी, आप दिल्ली वालों को कब तक ठगोगे? आप दिल्ली वालों का विश्वास पूरा टूट चुका है दिल्ली वाल, वालों का विश्वास अब आपसे, और इस पूरे प्रकरण में आप बेनकाब हो गए हैं। किस तरह से आपने डेढ़ सौ करोड़, पचास करोड़ उसकी कंस्ट्रक्शन में लगाया, सौ करोड़ की जमीन पर आपने अवैध कब्जा किया।
और मुख्यमंत्री हटने के बाद एक नौटंकी की गई कि हमने पोजीशन दे दिया है, सुनीता केजरीवाल जी चाबी दे रही हैं, और फोटो खींचने के बाद चाबी वापस ले ली। इससे बड़ी अनैतिकता कोई और हो नहीं सकती जो आपने की है। शर्म आनी चाहिए आम आदमी पार्टी के नेताओं को, शर्म आनी चाहिए आम आदमी पार्टी के तमाम उन नेताओं को जो इस साजिश में शामिल थे।
देखिए, एलजी साहब को समझना होगा कि सीएम आवास में रहने के लिए एक बेसिक मिनिमम रिक्वायरमेंट है कि दिल्ली में चुनाव जीतना होगा। 27 साल से भाजपा दिल्ली में नहीं जीत पा रही और ये हर संभव प्रयास कर रहे हैं कि चुनी हुई आम आदमी पार्टी की सरकार की पावर्स छीनी जाएं, उन दिल्ली वालों को परेशान किया जाए, इलेक्टेड गवर्नमेंट के कामों को रोका जाए। और अब इनकी मंशा है कि सीएम आवास भी छीनकर किसी भाजपा नेता को दे दिया जाए। आज भाजपा की मानसिकता, जो महिला विरोधी मानसिकता है, वो फिर से सबके सामने है। एक महिला मुख्यमंत्री का सामान उन्होंने नवरात्र के ड्यूरेशन में बाहर कर दिया। सोचिए, ये इतिहास में कभी नहीं हुआ पहले। इनको महिलाओं से इतनी प्रॉब्लम है, ये हम सबको पता है, और अगर कोई महिला पोजीशन ऑफ पावर में हो तो और भी ज़्यादा प्रॉब्लम है। पर हम भी भाजपा को, एलजी साहब को ये बताना चाहते हैं कि हम आम आदमी पार्टी के सिपाही हैं। हमें अगर सड़क पे भी बैठकर जनता के काम करवाने होंगे तो हम करवाएंगे, ये हमें रोक नहीं पाएंगे।
मैडम, उन्होंने आरोप भी लगाया है कि इन्होंने कोई इन्फॉर्म नहीं किया था उससे पहले, पीडब्ल्यू लेटर देता है तो इस वजह से।
देखिए, भाजपा ने हमेशा से ही झूठ का सहारा लिया है। एकदम बेहद झूठी पार्टी है भाजपा। 4 तारीख को बकायदा पूर्व मुख्यमंत्री ने keys handover की थी सेक्शन ऑफिसर मुकेश शर्मा जी को PWD के। उसके बाद पूरी कार्रवाई हुई, एनओसी हुई, बकायदा उस हिसाब से सारा कुछ कार्रवाई, मत, सारा प्रोसीजर फॉलो किया गया। और एक चुना हुआ मुख्यमंत्री तो मुख्यमंत्री आवास में ही रहेगा ना। अगर एलजी इतना चाहते हैं कि कोई भाजपा नेता वहां रहे तो चुनाव लड़े, चुनाव में चुनाव लड़के फिर से मुख्यमंत्री आवास में रह सकते, ऐसे नहीं।